नमस्कार साथियों, मैं योगेश गुप्ता एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel railway पाठशाला पे। देखो भाई, group d की परीक्षाएं चल रही हैं और अगर आप लोग एनालिसिस ढंग से कर रहे हो तो एनालिसिस में आपको एक बात ये समझ में आ रही होगी कि कोई भी शिफ्ट का पेपर हो और किसी भी डेट का पेपर हो, कम से कम चार से पांच क्वेश्चन जो है ना वो तुम्हारे इलेक्ट्रिकल के पूछे ही जा रहे हैं। मतलब अगर आपने इलेक्ट्रिकल नहीं पढ़ा तो आपके चार से पांच क्वेश्चन छूट ही जाएंगे, है ना। तो और उन चार से पांच क्वेश्चन में से दो से तीन करोड़ सवाल आपके प्रतिरोध और रजिस्टिविटी यानी प्रतिरोधकता पे पूछा जाता है। मैं इंग्लिश वर्ड लिख देता हूं इसके। प्रतिरोध का मतलब है रेजिस्टेंस और प्रतिरोधकता का मतलब है रजिस्टिविटी। तो अभी 10 मिनट की इस वीडियो में मैं आपको रेजिस्टेंस और रजिस्टिविटी के बारे में कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट बताने वाला हूं जो हमारे एग्जाम में पूछे ही जा रहे हैं, है ना। चलिए मैं शुरुआत करता हूं एक बढ़िया से कॉन्सेप्ट से, फिर आप देखिएगा थोड़ी बड़ा कंफ्यूजन होता है इनमें और क्वेश्चन गलत हो जा रहा है बच्चों के, इसलिए मुझे बताना जरूरी है एक टीचर होने के नाते, ठीक है। चलो देखो, जैसे कि आपको पता है कि ये तुम्हारा किसी भी रेजिस्टेंस को रिप्रेजेंट करने का तरीका होता है, ये तुम्हारा रेजिस्टेंस होता है। हमेशा इस बात को याद रखना, जब भी कभी कोई पूछे कि रेजिस्टेंस का मेन मतलब क्या होता है तो आपको बताना है धारा के मान में रुकावट। मतलब धारा के मान में जो रुकावट होगी सर उसी को बोला जाता है रेजिस्टेंस, धारा के मान में रुकावट, है ना। क्या मतलब इसका? मतलब यह है सीधा सीधा साफ कि जहां पर रेजिस्टेंस ज्यादा होगा उसमें धारा कम होगी और जहां पर रेजिस्टेंस कम होगा उसमें धारा ज्यादा होगी। यानी रेजिस्टेंस के कम ज्यादा होने से धारा कम ज्यादा हो जाती है। आप इस बात को एकदम याद कर लो कि रेजिस्टेंस कम ज्यादा होने से धारा बदल जाएगी, ठीक है। अब आगे बात सुनो बच्चा, जो रेजिस्टेंस होता है ना वो किसी भी धातु का रेजिस्टेंस वो उसकी लंबाई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है और एरिया के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, यानी R directly proportional L by A. इसलिए ध्यान रखना रेजिस्टेंस आर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है rho into L by A, okay. तो किसी भी रेजिस्टेंस का ये फॉर्मूला होता है आर बराबर rho into L by A. बोलो भाई, बात सब लोग इतनी क्लियर है ना? तो आर बराबर आपने rho into L by A पढ़ लिया। अगर बात करते हैं मात्रक की, मात्रक क्या होना चाहिए, तो रेजिस्टेंस का जो मात्रक होता है बच्चा वो ओम होता है, है ना। या फिर कई बार हम लोग V बटे आई से रेजिस्टेंस के मात्रक को वोल्ट प्रति एम्पियर भी कह देते हैं। तो रेजिस्टेंस का मात्रक ओम और रेजिस्टेंस का मतलब वोल्ट प्रति एम्पियर भी हो सकता है। सवाल यह है कि रेजिस्टेंस किस पर निर्भर करता है, तो याद रखना जब भी कभी आर की बात करी जाएगी कि बताइए आर किस पर निर्भर करता है, तो याद रखना आर किस पर निर्भर करता है, तो कहना सबसे पहले ये निर्भर करता है उसकी लंबाई पर, उसके एरिया पर, उसके रजिस्टिविटी, रजिस्टिविटी मतलब रो, उसके साथ साथ उसके पदार्थ पे निर्भर करता है और उसके साथ साथ उस पदार्थ के टेम्परेचर पे निर्भर करता है। लगभग इतनी वो चीजें हैं जिस पर हमारा रेजिस्टेंस डिपेंड करता है, है ना। अभी group d के एग्जामों में एक सवाल बड़ा पूछा जा रहा है कि वोल्टेज को तुमने 3 गुना कर दिया, करंट को तुमने 2 गुना कर दिया, बताइए रेजिस्टेंस कितने गुना हो जाएगा। ऐसा सवाल बहुत पूछा जा रहा है और ज्यादातर बच्चे और ज्यादातर कह सकते हो यूट्यूब में भी कुछ वीडियो आपको हो सकता है इसका गलत एक्सप्लेनेशन मिल जाए। देखो होता क्या है, जब आप कहते हो कि आर बराबर होता है वी बटे आई, और जैसे तुमने वी बटे आई कहा तो तुम्हारे माइंड में एक बात जाती है कि क्या सर वोल्टेज और धारा बदलने से रेजिस्टेंस बदल जाएगा? हाँ, तो फॉर्मूले से तो यही पता चल रहा है। नहीं भाई, आपका सोचना थोड़ा गलत है। देखो जब आप ओम का नियम पढ़ते हो तो ओम के नियम में बताया जाता है वी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आई, और फिर यहाँ एक कांस्टेंट लगाया जाता है, वो कांस्टेंट होता है आर। बताइए बोला जाता है ना, फिर वी बराबर आर आई या आर बराबर वी बटे आई। तो होता क्या है, याद रखना, जब भी कभी वोल्टेज और करंट को हम लोग बदलते हैं ना, तो वोल्टेज और करंट बदलने से ध्यान रखना भैया कभी भी रेजिस्टेंस नहीं बदलता, यानी इस कंडीशन में हमेशा रेजिस्टेंस कांस्टेंट होता है। ओके, मेनली जो रेजिस्टेंस बदलता है ना, वो लंबाई को बदलने से बढ़ता है, एरिया को बदलने से बदलता है, और रेजिस्टिविटी को बदलने से, पदार्थ को बदलने से, टेम्परेचर को बदलने से बदलता है। ठीक है, बट ये जो आपका रो है, जिसको हमने रेजिस्टिविटी बोला है और हिंदी में बोलते हैं इसको प्रतिरोधकता। पहली बात तो इसका मात्रक बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो इसका मात्रक हो जाएगा ओम मीटर, ओम मीटर, ठीक है, ओम मीटर इसका मात्रक है। सवाल यह है कि रेजिस्टिविटी बताइए किस पर निर्भर करती है। अगर मैं पूछूं कि रो बताइए किस पर निर्भर करता है, सिर्फ रो बताइए, रो, है ना। तो याद रखना ये जो रेजिस्टिविटी है ये निर्भर करती है सिर्फ और सिर्फ पदार्थ पर, और ये निर्भर करती है उसके कह सकते हो तापमान पे। इन दो चीजों पर बस निर्भर करती है तुम्हारी रेजिस्टिविटी, इसके अलावा किसी और चीज पर निर्भर नहीं करती। अब इसमें देखिए कैसे घुमा का क्वेश्चन आ रहा है। इसमें दोबारा क्वेश्चन ऐसे पूछा जा रहा है कि अगर लंबाई को बढ़ा दिया जाए, एरिया को बढ़ा दिया जाए, तो रेजिस्टिविटी पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो कहना सर रेजिस्टिविटी नहीं बदलेगी, रेजिस्टिविटी लंबाई पर, एरिया पे, अर्थात उसकी माप पर निर्भर नहीं करता, उसका एरिया कैसा है, लंबाई कैसी है, नहीं, इस पर निर्भर ही नहीं करता। रेजिस्टिविटी सिर्फ और सिर्फ पदार्थ पर निर्भर करता है, हाँ तापमान पर निर्भर करता है। लेकिन रेजिस्टेंस लंबाई, एरिया, रो, पदार्थ, टेम्परेचर सब पर निर्भर करता है, बट धारा और वोल्टेज बदलने से रेजिस्टेंस नहीं बदलेगा। ओके, तो रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी के बारे में मैंने बहुत सारे छोटे-छोटे टर्म आपको बताए। हम लोग आगे और भी चर्चा करेंगे, है ना, कुछ और बातें भी सीखेंगे ताकि हम लोग और भी बातें देख सके। एक आपको देखना है टेम्परेचर का प्रभाव, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, टेम्परेचर का प्रभाव। अब सवाल यह है कि सर अगर मान लीजिए मैंने टेम्परेचर को बढ़ा दिया तो रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी पे क्या फर्क पड़ेगा, यह भी सवाल बहुत आ रहा है। तो याद रखिएगा जब भी कभी बात की जाएगी धातु की या फिर बात की जाएगी मिश्र धातु की, ठीक है, बात की जाएगी धातु की या फिर बात की जाएगी मिश्र धातु की, तो इनमें क्या होता है कि जब हम टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो रेजिस्टेंस भी बढ़ जाता है और रजिस्टिविटी और रजिस्टिविटी रो दोनों बढ़ जाते हैं, है ना। टेम्परेचर बढ़ाने से बढ़ते हैं भैया। लेकिन अगर यही तुमसे पूछा जाए कि बताइए कंडक्टिविटी, जिसको हिंदी में बोलते हैं चालकता, उस पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो कहना चालकता घट जाती है। ये दोनों उल्टे होते हैं, रेजिस्टेंस और कंडक्टिविटी और रेजिस्टिविटी। तो मिश्र धातु, धातु में टेम्परेचर बढ़ाने से रेजिस्टेंस बढ़ जाता है और ध्यान रखना रेजिस्टिविटी बढ़ जाती है, चालकता भी बढ़ जाती है टेम्परेचर बढ़ाने से। लेकिन अगर यही तुमसे बात की जाती अर्धचालक में, अर्धचालक, या फिर बात की जाती है तुम्हारी आधातु में, तो ध्यान रखिएगा जब भी कभी बात अर्धचालक और आधातु में करना मेरे भाई, तो वहां पर क्या होता है कि जब भी कभी आप टेम्परेचर बढ़ाते हो, मैं टेम्परेचर को बढ़ाने वाला केस आपको याद करा देता हूं, घटाने वाला तो आप उल्टा ही कर लोगे, वैसे भी आप सब लोग उल्टा करने में बड़े माहिर हो, है कि नहीं। तो रेजिस्टेंस तुम्हारा घट जाएगा और रेजिस्टिविटी घट जाएगी और कंडक्टिविटी जिसको आप चालकता कहते हो मेरे भाई, वो बढ़ जाएगी, वो तुम्हारी बढ़ जाएगी। ओके, अब इन्हीं में से घुमा फिरा के कैसे भी सवाल पूछा जा रहा है और लोग गलती कर रहे हैं। मैं एक दो प्रश्नों का आपको जवाब देता हूं। जैसे कि प्रश्न ये पूछा जाएगा कि मान लीजिए पहला क्वेश्चन कहा गया कि लंबाई को आपने तीन गुना कर दिया, तीन गुना कर दिया, अरे और इस बार तुमने रेडियस को दो गुना कर दिया, रेडियस को दो गुना कर दिया, बताइए रेजिस्टेंस पर क्या प्रभाव पड़ेगा और बताइए रेजिस्टिविटी पर क्या प्रभाव पड़ेगा। ऐसे सवाल आ रहे हैं, है ना। ये प्रश्न आएगा कि लंबाई तो तुमने तीन गुना कर दिया और रेडियस तो तुमने दो गुना कर दिया, बताइए रेजिस्टेंस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, रेजिस्टिविटी पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो कहना रेजिस्टिविटी तो तुम्हारी कांस्टेंट रहेगी, क्योंकि लंबाई तो बदलने से कभी भी रेजिस्टिविटी नहीं बदलती है। लेकिन लंबाई को तीन गुना और रेडियस तो दो गुना, रेजिस्टेंस पे क्या प्रभाव पड़ेगा। तो तुरंत तुम्हें एक फॉर्मूला याद करना है कि resistance R directly proportional L by A. लेकिन नीचे एरिया है ना, और मेरे भाई मैंने एरिया नहीं कहा, मैंने कहा रेडियस। तो आप ये कह सकते हो कि एक काम करते हैं सर, एरिया के फॉर्मूले को पाई इंटू आर स्क्वायर खोल देते हैं, है ना। तो रेडियस जो होगी वो वो एल और आर स्क्वायर के समानुपाती हो जाएगी, हो जाएगी एल बटे आर स्क्वायर। तो मेरे भाई अगर यहां एल बटे आर स्क्वायर के समानुपाती हो गई, इसका मतलब आपने एल को एल को तीन गुना किया तो तीन ऊपर रख दीजिए, है ना। रेडियस रेडियस दो गुना किया है, देख लो, तो दो तो तुम्हारा नीचे है ना, तो जब दो नीचे है तो यहां दो नीचे और दो का वो भी स्क्वायर है, यानी रेजिस्टेंस हो जाएगा तीन बटे चार गुना।
बट रेजिस्टिविटी कैसी रहेगी सर? रेजिस्टिविटी रहेगी सेम। बोलो भाई, एक तो ये प्रश्न बड़ा पूछा जा रहा है, है ना, इसी से मिलता जुलता एक प्रश्न और आ रहा है, और जो कि कम से कम तीन से चार शिफ्टों में पूछा गया है ये सवाल। सवाल ऐसे दे दे रहा दे दे रहा है कि मान लीजिए थोड़ी देर के लिए कि लंबाई का अनुपात, मतलब तीन वायर है मेरे पास और जो कॉपर के है, मतलब उनका मटेरियल सेम है, लेकिन उनकी लंबाइयों का अनुपात दिए दे रहा है एट दो और तीन, ये लंबाइयों का अनुपात दे दे रहा है। जबकि उनकी त्रिज्याओं का अनुपात दे दे रहा है कि त्रिज्याओं का अनुपात है दो अनुपात एट अनुपात एट, है ना। मतलब लंबाई, ये दूसरा प्रश्न है मैं बता रहा हूं, लंबाई का अनुपात दे दिया, त्रिज्याओं का अनुपात दे दिया, और तुमसे ये पूछ ले रहा है कि इनमें बहने वाली धारा का अनुपात बताइए, इनमें बहने वाली धारा का अनुपात बताइए कि धारा का अनुपात बताइए क्या होगा। ये दूसरा प्रश्न है, ऊपर वाला सोल्यूशन अलग है, है ना। तो मेरे भाई तीनों तार कॉपर के हैं, तुमसे धारा का अनुपात पूछ रहा है, तो एक बात बताइए जरा, अगर धारा आई बराबर वी बटे आर होता है, होता है ना, होता है, लेकिन जब धारा का अनुपात पूछ रहा है तो आपने कहा आई बराबर वी बटे आर, तो इसका मतलब ये हुआ कि धारा जो है वो रेजिस्टेंस के व्युत्क्रमानुपाती है। तो एक काम करते हैं कि सबसे पहले रेजिस्टेंस का अनुपात निकाल लेते हैं, या सीधा सीधा आप ये कहो I directly proportional one upon R, और आर तुमने अभी बताया एल बटे आर स्क्वायर, लेकिन उल्टा करना है तो आर स्क्वायर बटे एल, ऐसा कर लीजिए। तो पता है यहां से क्या लिख सकते हो, यहां से ये लिख सकते हो कि धारा का जो भी सर अनुपात आएगा उस अनुपात में, उस अनुपात में आर स्क्वायर ऊपर आएगा, एल नीचे आएगा, रेडियस से स्क्वायर ऊपर, लंबाई नीचे। देखो तो रेडियस है दो एट एट, दो एट एट, ये मैंने अनुपात बताया रेडियस का, तो अनुपात का स्क्वायर कर दो तो चार एट एट, बताइए हो जाएगा। फिर नीचे लंबाई, लेकिन देखो लंबाई तो तुम्हें एज इट इज रखनी है, एल है तो एल एक दो तीन, यानी नीचे तुम्हारा हो जाएगा एट, नीचे हो जाएगा दो, नीचे हो जाएगा तीन, बस। अब इसको थोड़ा सही कर दो, है ना, सही करना आता है ना, तीन दूनी छह, छह से मल्टीप्लाई कर दो, तो धारा का जो फाइनली रेशियो आ जाएगा, धारा का फाइनली रेशियो आ जाएगा वो आ जाएगा चार, तीन दूनी छह, छह चौटो चौबीस रेशियो और तीन रेशियो दो, ये इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। तो ऐसा कोई भी प्रश्न आपसे पूछा जाए धारा और रेजिस्टेंस से और रेजिस्टिविटी से, तो भी आपको बताना है। अच्छा, एक और प्रश्न टाइप का बहुत इंपॉर्टेंट सवाल पूछा जा रहा है, उसको भी मैं एक्सप्लेन कर दूं क्योंकि मेरा मानना है रेजिस्टेंस और रेजिस्टिविटी खत्म कर लो। एक प्रश्न ये भी आ रहा है कि मान लीजिए मेरे पास कोई वायर है, ये वायर, और इसे मैंने खींच कर, ऐसे बोला जा रहा है खींच कर खींचकर एन गुना कर दिया, तो जब भी कभी किसी वायर को खींचकर हम लोग एन गुना कर देंगे, कितने गुना, एन गुना, तो याद रखना उसका जो नया रेजिस्टेंस R2 हो जाता है मेरे भाई, वो N square into R one हो जाता है। बस ये याद रखना, खींचकर तुमने किया है एन गुना, तो दो गुना किया जाए तो एन बराबर दो, तीन गुना किया जाए तो एन बराबर तीन। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मैंने आपसे ये कहा कि मैंने किसी वायर को खींचकर चार गुना कर दिया, चार गुना कर दिया, मैंने किसी वायर को खींचकर उसकी लंबाई को चार गुना कर दिया, तो बताइए नया रेजिस्टेंस R2 कितना हो जाएगा, तो कह देना N square into R one लगा दो, चार का स्क्वायर सोलह इंटू आर वन, यानी नया रेजिस्टेंस R2 जो होगा वो पुराने रेजिस्टेंस का सोलह गुना हो जाएगा। बहुत सिंपल सी बात है, है ना। कई बार, कई बार ये सवाल जो है ना उल्टे सीधे तरीके से पूछा जा रहा है। मैं आपको बताता हूं अगला एग्जाम्पल। तुमने कहा कि मान लीजिए किसी तार को खींचकर, तार को खींचकर तुमने उसकी लंबाई तीन गुना कर दी, तीन गुना कर दी, लंबाई को खींचकर तीन गुना कर दिया, तो बताइए रेजिस्टेंस कितने प्रतिशत बढ़ जाएगा, रेजिस्टेंस कितने प्रतिशत बढ़ जाएगा, ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अब ये सवाल कैसे सॉल्व हो, ये सवाल कैसे सॉल्व हो, तो अब मैं ये कह सकता हूं कि सर जो भी आपका रेजिस्टेंस होगा, नया रेजिस्टेंस होगा R2 जो होगा, बहुत ध्यान सुनना, अगर लंबाई को खींचकर तुमने तीन गुना कर दिया तो नया रेजिस्टेंस R2 जो हो जाएगा वो तीन का स्क्वायर R1 यानी नौ आर वन हो जाएगा, ठीक है। तो क्या मैं R2 बटे आर वन लिख सकता हूं नौ बटे एक, बताइए कर सकता हूं ना, आर टू बटे आर वन नौ बटे एक। इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि अगर पहले रेजिस्टेंस वन था तो बाद में नौ हो गया, बढ़ गया ना, कितने प्रतिशत बढ़ा, तो कहना नौ पहले एक था फिर नौ हुआ, बढ़ा आठ, कितने में बढ़ा एक में, और गुणे सौ कर देना, तो ये तुम्हारा परसेंटेज वृद्धि निकल आएगी। तो परसेंटेज वृद्धि हो गई आठ सौ परसेंट। ऐसे सवाल भी पूछे जा रहे हैं, है ना। तो कोई भी रेजिस्टेंस से सवाल पूछा जाए, कोई भी रेजिस्टिविटी से सवाल पूछा जाए, तो भैया आप अपना कॉन्सेप्ट मजबूत रखो यार। मैं ये नहीं चाहता कि इतना आसान सा टॉपिक आपकी गलती की वजह से गलत हो सके, है ना। फिलहाल ये छोटा वीडियो एकदम धमाकेदार वीडियो था, क्योंकि दो तीन, दो से तीन प्रश्न इसी पर आ रहे हैं। कैसा लगा नीचे मुझे कमेंट करके जरूर बताइए, और साथ साथ मजा आई हो तो एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर देना, साथ साथ दोस्तों के साथ शेयर कर देना। जय हिंद।